Ten different ways to say sorry. Sorry bolne ke दस अलग अलग तरीके। Guys, sorry एक मैजिकल वर्ड है जो कि आप किसी भी सिचुएशन में बोल सकते हैं। आपसे कभी भी किसी भी तरीके की गलती हो जाए आप आराम से sorry बोल ले, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप fluent speakers को, native speakers को समझना चाहते हैं और आप अपनी खुद की वोकेबुलरी बूस्ट करना चाहते हैं तो आपको ये phrases आने चाहिए ताकि आप और भी impressive वे में English बोल पाएँ। तो spoken english की बात करूँ तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आप अलग अलग phrases जानते हो। तो आज मैं आपको दस ऐसे phrases दे रही हूँ जो आप sorry की जगह यूज़ कर सकते हैं और सिचुएशंस बताती जाऊंगी कि कहाँ यूज़ करना है, साथ ही साथ एग्जाम्पल्स। तो देखिए, सबसे पहला है हमारा जो फ्रेज वो है oops. Okay, to admit minor accident, छोटा मोटा छोटी मोटी गलती हो जाए, आपसे कुछ गिर गया या कोई चीज़, कोई लिक्विड है वो आपसे गिर गई, कुछ भी गिर पड़ जाता है तो आप ऊप्स का यूज़ करते हैं। ऑल ऑफ अ सडन मुंह से निकलता है oops. Okay, so here oops I spilled the milk, oops मुझसे दूध गिर गया,
Oops, sorry to cut you off, Sammy.
है ना इंटरेस्टिंग। अब आते हैं यहाँ पे वूप्स, ये भी सिमिलर ही है, बिल्कुल उसी तरीके से वैसे ही यूज़ करना है। तो ये भी मैं आपको बता दूं कि इन्हें आप जब यूज़ करेंगे तो ये समझें कि बहुत बड़ा नुकसान नहीं हो रहा है, ठीक है। जिन गलतियों के लिए आप इन्हें बोलने जा रहे हैं उन गलतियों से कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं हो रहा है, वहाँ यूज़ करेंगे। अब यहाँ देखिए, whoops I just spilled some tea, I will clean it up. Whoops ये बोला आपने, मुझसे टी गिर गया, मैं इसे साफ कर दूंगी।
All right, whoops, yep, there we go.
आगे है अगला my bad, ये इनफॉर्मल है। फिर है my mistake, दिख रहा है आपको दोनों का मतलब सेम ही है, मतलब मेरी गलती थी, ये भी छोटी मोटी गलती हो जाए उसके लिए हम यूज़ करते हैं my bad, my mistake. अब देखिए एग्जाम्पल यहाँ पे, I am sorry my bad, हमने यहाँ पे दोनों बातों को जोड़ दिया, ठीक। यहाँ देखिए that was my bad, वो मेरी गलती थी। Oh I gave you the wrong phone number, my bad, अरे मैंने तुम्हें गलत फ़ोन नंबर दे दिया, my bad.
My bad.
अब आते हैं यहाँ my mistake पे, तो ये देखिए it was my mistake, आपने पूरा एक सेंटेंस बना दिया। तो जैसे ये सिचुएशंस हैं वहीं पर आप इन्हें भी यूज़ कर सकते हैं, it was my mistake.
My mistake.
एक सिचुएशन है कि आप अपने कोवर्कर के साथ बैठे हैं और आपका और उसका पेन साथ में रखा है, आप अपने पेन की जगह उसका पेन उठा लेते हैं, तो आप उसे sorry कैसे बोलेंगे, कौन से फ्रेज का यूज़ करके, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। आगे है it was my fault. अब जैसे फॉर्मल सिचुएशन है तो आप इसे यूज़ कर लीजिए, पूरा का पूरा एक सेंटेंस बन गया आपका, it was my fault, ये मेरी गलती थी। थोड़ी सीरियस गलती हो तो इसे आप यूज़ करेंगे, it was my fault.
Yes, Master Bruce.
It was my fault.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें और साथ ही साथ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस टाइम पे मिल जाएं और आप सभी वीडियोस को टाइम पर देख पाएं। आगे आते हैं sorry about that. Sorry about that मतलब उसके लिए माफ़ कर देना। कोई भी गलती हो जाए आपसे, sorry अबाउट दैट। और यहाँ पे देखिए ये भी माइनर मिस्टेक्स के लिए, छोटी मोटी गलतियों के लिए। Looks like I sent you the wrong link, लगता है मैंने तुम्हें गलत लिंक भेज दिया, sorry about that.
Sorry about that.
अगर आप एक fluent स्पीकर बनना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ मैंने बनाई है जिसमें आप बोलकर प्रैक्टिस करते हैं। उसका लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा उस प्लेलिस्ट का। वहाँ पर अब तक नौ videos आ चुकी हैं जहाँ आप खुद से बोल बोल कर प्रैक्टिस करेंगे। अगर आपने मिस कर दिया हो तो अभी देखें और अगर आपने देखा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। आगे है I am so sorry, I am very sorry, I am really sorry, I am terribly sorry. तो बीच में जब आप इन वर्ड्स को यूज़ करते हैं तो आप और भी ज़्यादा इमोशंस के साथ sorry बोल रहे हैं, ये समझ में आता है। मतलब मुझे बहुत खेद है, ओके, मुझे बहुत खेद है फॉर सीरियस मिस्टेक्स। तो जब सीरियस मिस्टेक्स हो, गलती बड़ी हो, तो आप I am very really terribly इनका यूज़ करके फिर sorry बोलें। I am sorry I forgot.
I'm sorry, Harvey.
Oh I am so sorry, have I taken the one you wanted? अरे माफ़ करना, क्या मैंने वो ले लिया जो तुम्हें चाहिए था?
So sorry, Sam.
I am really sorry, मुझे माफ़ करना या मुझे बहुत खेद है। I can't make it tomorrow, मैं कल नहीं आ सकता। तो कहीं जाने के लिए अगर आपको कोई कहीं बुला रहा है, इनविटेशन दे रहा है, तो वहाँ जाने के लिए अगर आप नहीं जा सकते तो आई कांट मेक इट बोलते हैं, तो समझ में आ जाता है। I am terribly sorry, I didn't catch your name, मुझे माफ़ करना, मैं आपके नाम को सुन नहीं पाया।
I'm terribly sorry, sir.
आगे है माय अपॉलोजीज फॉर, मैं माफ़ी मांगता हूँ, ये है फॉर्मल। दूसरा भी आई अपोलोजाइज फॉर, दोनों का मतलब लगभग सिमिलर है और दोनों ही फॉर्मल हैं, तो अगर ऑफिस में हैं आप तो इन्हें यूज़ करेंगे। My apologies for keeping you waiting, आपको इंतज़ार कराने के लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ।
My apologies for the zealous nature of our security.
I apologize for being late, ठीक, I apologize for being late, मैं देर से आने के लिए माफ़ी चाहता हूँ।
I apologize for leaving without saying goodbye.
तो बस दोनों ही आप यूज़ कर सकते हैं। अगला है इट या फिर दैट, आप जो भी यूज़ करें, was wrong of me, it was wrong of me, that was wrong of me, मतलब मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, ठीक है। तो जब आपको, आपने कुछ ऐसा कर दिया जिसके लिए आप ये बताना चाह रहे हैं कि मुझे ऐसा करना नहीं चाहिए था, मुझे दुख है, मुझे माफ़ कर दो, तो आप बोलेंगे that was wrong of me, that was wrong of me to say that to you, मुझे आपको ऐसा नहीं कहना चाहिए था।
That was
Of me.
It was wrong of me to doubt you. मुझे आप पर संदेह नहीं करना चाहिए था।
It's wrong of me to make you come here.
अगर आप चाहते हैं कि आपके दोस्त भी फ्लुएंट English बोलें जिनके साथ आपको प्रैक्टिस करनी है, तो जल्दी से इस वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और साथ में डिस्कस भी करें, खुद से सीखें, उन्हें भी सिखाएं। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।